Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys आज की इस video में हम आपको Instagram lite के स्टोरी सेटिंग्स बताएंगे, जो कि दोस्तों आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप एक Instagram lite यूज़र हो तो, ठीक है। अगर आप Instagram lite application use करते हो तो आपको Instagram story settings के बारे में पता होना चाहिए, जो कि आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा। ये जो सेटिंग बताऊंगा इसमें दोस्तों आप बहुत कुछ सीख सकते हो, ठीक है। जैसे कि Instagram स्टोरी किसी से हाइड कैसे करें, ठीक है, और भी इस तरीके से बहुत कुछ आप दोस्तों सीख सकते हो इस video से। सो प्लीज़ आप इस video को पूरा एंड तक ज़रूर देखना। चलो video को स्टार्ट करते हैं। गाइज़ हम यहाँ से Instagram lite application open कर लेते हैं। एप्लीकेशन ओपन कर लेंगे तो ये देखो हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। दोस्तों यहाँ पे स्टोरी मैंने लगा रखा है, ठीक है। इस ऑप्शन पे आते हैं, जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों नीचे में देखो आपको ये ऑप्शन मिल रहा है थ्री डॉट का, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे इस ऑप्शन पे आप क्लिक कर लेते हो तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आ रहा है, आप देख सकते हो, delete, send to, share to, link, copy link और story setting का ऑप्शन आ रहा है। हम story setting के ऑप्शन पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे हाइड स्टोरी फ्रॉम, ठीक है, आपको अपना स्टोरी को कितने लोगों से हाइड करना है, किन किन लोगों से हाइड करना है, ठीक है, वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये अभी कोई भी हाइड नहीं किया हुआ है। यहाँ पे जैसे कि आपके फॉलोअर्स आ रहे हैं, इनमें से आप किसी से भी, आप किसी को भी अपने स्टोरी को हाइड करना चाहते हो किसी से भी, तो बस आपको इस तरीके से क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर दोगे तो आपका स्टोरी हाइड हो जाएगा। फिर बैक आते हैं तो ये देखो अभी ज़ीरो पीपुल था और अभी दो पीपुल हो चुका है। सो इस तरीके से आप हाइड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो क्लोज फ्रेंड का ऑप्शन आ रहा है, तो आप अपने Instagram पे क्लोज फ्रेंड ऐड कर सकते हो, जैसे कि जो आपका सबसे करीबी फ्रेंड हो, ठीक है, उसको आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। इससे क्या होगा कि वो जो भी पोस्ट वगैरह करेगा या फिर स्टोरी वगैरह लगाएगा तो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा, ठीक है। आपके होम स्क्रीन पे ये क्लोज फ्रेंड का स्टोरी या पोस्ट ये सब दिखेगा। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और गेट स्टार्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से दोस्तों हम क्लोज़ फ्रेंड को ऐड करेंगे। ये देखो बहुत सारे फ्रेंड आ रहे हैं, तो आप चाहो तो इनको क्लोज़ फ्रेंड में ऐड कर सकते हो। जैसे कि ये देखो ऐड के ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कर दोगे तो ये सभी दोस्तों आपके क्लोज़ फ्रेंड में ऐड हो जाएंगे, आप देख सकते हो। फिर यहाँ से बैक आ जाते हैं, बैक आएंगे। अगर आपको क्लोज़ फ्रेंड हटाना है तो फिर दोस्तों आपको क्या करना है, यहीं पे क्लोज सेवन, यहाँ पे देखो क्लोज फ्रेंड सेवन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे रिमूव के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ये देखो जैसे ही रिमूव कर दोगे तो आपका जो क्लोज़ फ्रेंड है वो सब हट जाएगा, अभी ज़ीरो आ चुका है, ठीक है। फिर यहाँ पे अलाउ मैसेज रिप्लाई, जैसे कि आपके स्टोरी पे जो मैसेज का ऑप्शन रहता है, ठीक है, उसे आप चाहो तो यहाँ से ऑफ़ कर सकते हो। जैसे कि बहुत से लोग स्टोरी डालते हैं, ज़्यादातर लड़कियों के साथ होता है कि वो स्टोरी लगाते हैं तो उनके स्टोरी पे बहुत से लोग मैसेज करने लगते हैं जो कि उनको पसंद नहीं होता, तो वो लोग सोचते हैं कि हम इसको हाइड कर लेते हैं जिससे कि कोई भी मेरे स्टोरी पे मैसेज ही नहीं कर पाएगा। तो आप यहाँ से इसे ऑफ़ कर सकते हो। और आप चाहो तो अपने फॉलो, जैसे आपने जिसे फॉलो किया है उसका सिर्फ आप रख सकते हो, ठीक है। उसको सिर्फ आप परमिशन दे सकते हो कि हाँ आप ही मेरे स्टोरी पे ये मैसेज कर सकते हो, बाकी और कोई नहीं। तो आप पीपल your follow के ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो ये हो जाएगा। बाकी मैं एवरीवन रहने देता हूँ। फिर यहाँ पे सेविंग दिखाई दे रहा है, ठीक है, सेव टू गैलरी। आप स्टोरी लगाते हो उससे पहले अगर आप अपने स्टोरी को गैलरी में सेव करना चाहते हो तो आपको इस ऑप्शन को इनेबल कर देना है। जैसे ही इनेबल कर दोगे तो जो भी स्टोरी आप यहाँ पे लगाओगे इंस्टाग्राम लाइट पे, वो दोस्तों स्टोरी लगेगा और साथ ही आपके गैलरी में भी ये सेव हो जाएगा, ठीक है। बाकी मेरे को नहीं करना तो मैं इसे ऑफ़ कर देता हूँ। और ये देखो सेव स्टोरीज टू अचीव, तो ये आपको ऑन रहने देना है। आपका जो स्टोरी है 24 घंटे के बाद हट जाता है, लेकिन वो अचीव में सेव रहता है, ठीक है। तो वहाँ से आप चाहो तो कितना ही पुराना स्टोरी देख सकते हो। फिर शेयरिंग का ऑप्शन आ रहा है, तो आप देखो अलाउ, आप चाहो तो इसे अलाउ कर सकते हो। ये देखो अलाउ शेयरिंग, और नहीं करना चाहो तो आप इसे ऑफ़ कर सकते हो। इससे क्या होगा कि जैसे कि आपके दोस्त बहुत से लोगों पे स्टोरी शेयर कर देते हैं, ठीक है, तो अगर आप शेयर नहीं करवाना चाहते तो आप इसे भी ऑफ़ कर सकते हो। तो ये था दोस्तों Instagram lite story settings जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत कुछ सीखने को मिला है इस video में। अगर video अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना, नीचे comment कर देना। इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।